अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली वसल्लिम अला नबिय्यिना मुहम्मदिन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। BCom part two session दो हज़ार उन्नीस दो हज़ार बीस इनकम टैक्स की बुक है। हम theory and numerical को डिस्कस कर रहे हैं। लेक्चर नंबर सिक्सटीन है। पंद्रह लेक्चर पहले डिस्कस हो चुके हैं। अगर आपने वो नहीं देखे तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है और वहाँ से देख सकते हैं। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल पर क्लिक करके नोटिफिकेशन में ऑल पर क्लिक करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों और क्लास फेलोज़ को भी रिकमेंड करें ताकि वो भी इससे फ़ायदा उठा सकें। इस लेक्चर के अंदर हम इनकम और प्रॉपर्टी को पढ़ेंगे, उसके अंदर अलाउेबल डिडक्शंस को पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। चलें स्टार्ट करते हैं। सेकंड क्वेश्चन जो प्रॉपर्टी पे आ सकता है वो है deductions allowed against property income या allowable deductions on property income. Section fifteen A इसका है, अपने सेक्शन याद रखना है। आंसर है जी, in computing the rental income of a company chargeable to tax under the head income from property। अच्छा, पहले बता दूं आपको, ए ओ पी और इंडिविजुअल में चूंकि अब ये डिडक्शन लेस नहीं होती, इसलिए अब सवाल जब आएगा तो उसमें कंपनी का जिक्र आएगा कि कंपनी कौन सी डिडक्शंस कर सकती है। पहले ये दो हज़ार सत्रह से पहले इंडिविजुअल में भी था, लेकिन अब इन्होंने ख़त्म कर दिया, दो हज़ार सत्रह के बाद ख़त्म कर दिया था, अब सिर्फ कंपनी में होती है। In computing the rental income of a company chargeable to tax under the head income from property for a tax year, a deduction shall be allowed for the following expenditure or allowances. Number एक, रिपेयर चार्जेस। रिपेयर चार्जेस क्या होते हैं समझ लें इसको। आपने बिल्डिंग किराए पे दी हुई है, बिल्डिंग किराए पे दी हुई है, अब उसका आप रेंट ले रहे हैं और साल बाद उस बिल्डिंग की रिपेयरिंग, कभी दरवाज़ा टूट जाता है, कभी वो उसकी जो है फर्निशिंग करनी पड़ती है, वाइट वॉश करवाना पड़ता है, कोई दीवार ख़राब हो जाती है, तो ऐसे सो सो मच एक्सपेंसेस हैं रिपेयरिंग के अंदर जो बिल्डिंग्स के ऊपर आते हैं। तो गवर्नमेंट आपको इजाज़त देती है कि आप अपनी रेंटल इनकम में से वन फिफ्थ जितनी इनकम आप, मिसाल के आप बीस हज़ार किराया ले रहे हैं तो बीस हज़ार का वन फाइव कर लें, यानी कि चार हज़ार रुपया आपको अलाउ है कि आप माइनस कर सकते हैं। इसके ऊपर हम आपसे टैक्स लेंगे क्योंकि आपने अपने बिल्डिंग को रिपेयर भी करवाना है। रूल है one fifth of rent chargeable to tax. जितना रेंट, मतलब चार पांच चीज़ें आप लास्ट लेक्चर के अंदर हमने पढ़ा था, आर सी टी क्या है, रेंट चार्जेबल टू टैक्स क्या है, उस rent chargeable to tax total रकम का वन फिफ्थ पार्ट जो है वो आप काट सकते हैं, उसको आप करके अपना उसको माइनस कर देंगे इसमें से कि ये हमारी बिल्डिंग की रिपेयरिंग है। ठीक है जी। Computed before any deduction allowed under this, कोई भी डिडक्शन लेस करने से पहले आपने सबसे पहले ये करना है। उसके बाद insurance premium, any premium paid or payable by the company in the year to insure the building against the risk of damages and destruction. Building का आपने बीमा करवाया है और उसके आप किस्त दे रहे हैं या देनी है, वो भी लेस हो जाएगी।
नंबर तीन, rent, tax and cess. Any local rent, कोई भी लोकल आपकी लोकेलिटी के अंदर यूनियन काउंसिल का या कोई भी इलाकाई और रेंट को लोकल टैक्स आता है आपको, चार्ज कोई भी आपके ऊपर, मतलब चार्ज का मतलब यही होता है कि आपको कोई टैक्स वगैरह, कोई जुर्माना हो गया है, और cess in respect of property, property के मद में, और rent from the property paid or payable by company to any local authority, या आप उस बिल्डिंग का किसी लोकल अथॉरिटी को रेंट देते हैं। इसकी मिसाल यूं ले लें, हमारा जो औकाफ है ना, महकमा औकाफ, उसने बिल्डिंग्स लोगों को किराए पे दी हुई है, नाइन्टी नाइन ईयर्स पे लीज पे की हुई है, उसका बड़ा माइनर सा किराया होता है। मिसाल के तौर पर बड़ी बड़ी मार्केट्स के अंदर जहाँ पे लोग चालीस पचास हज़ार रुपये रेंट ले रहे होते हैं, वहाँ पे उनका किराया पाँच हज़ार रुपये होता है। तो लोगों ने वो गवर्नमेंट को रेंट पे करना होता है। छोटे इलाकों के अंदर ये रेंट हज़ार दो हज़ार रुपये है औकाफ का, और लोगों ने आगे पंद्रह पंद्रह बीस बीस हज़ार रुपये दुकानें किराए पे दी हुई हैं। तो वो जो आपने गवर्नमेंट को पे करना है, लोकल अथॉरिटी को पे करना है, ये भी आपका लेस हो जाएगा। Ground rent, any ground rent paid or payable by the company in the year respect of property की मद में अगर कोई ग्राउंड का रेंट आप पे करते हैं, किराया देते हैं, तो वो भी आपका लेस हो जाएगा। प्रॉफिट ऑन डेट, अगर आपने बिल्डिंग को बनाने के लिए कर्जा लिया और उस कर्जे के कर्जे के ऊपर इंटरेस्ट दे रहे हैं या प्रॉफिट दे रहे हैं, any profit paid or payable by company in the year or any money borrowed including the way of mortgage to require the construct or renovate or extend or construct reconstruct the property. आपने अपनी प्रॉपर्टी को बनाने के लिए कर्जा लिया मॉर्टगेज पे, यानी कि रहन रख के, या रेनोवेट करने के लिए, या उसको एक्सटेंड बड़ा करने के लिए, या रिकंस्ट्रक्ट दोबारा से तामीर करने के लिए आपने कर्ज लिया, उसके ऊपर आप इंटरेस्ट दे रहे हैं या प्रॉफिट दे रहे हैं, ये भी लेस हो जाएगा। उसके बाद है शेयर ऑफ रेंट। इसका मतलब है कि एक इदारा है, बैंक है, कोई आपको पैसे देता है बीस लाख के आप घर बनाएं, पैसे बैंक ने दिए या किसी इदारे ने दिए और आपने वो बिल्डिंग बनाई और अब आप किराया ले रहे हैं, तो किराया दो हिस्सों में डिवाइड होगा, जिसने पैसे दिए और आपने काम किया, आप बिल्डिंग को कंट्रोल कर रहे हैं, तो दो हिस्सों में जो आपने हिस्सा किराए का किसी इदारे को या किसी दूसरे बंदे को दे दिया, वो भी आपकी इनकम में से लेस होगा। Where the property has been acquired, construct, renovated, extended or reconstructed by a company with capital contributed by the House Building Finance Corporation। ये एक इदारा है जो घर घर बनाने का कर्जा देता है, हाउस बिल्डिंग फाइनेंस कॉर्पोरेशन की मदद से वो इदारा बनाया, वो घर बनाया, और शेड्यूल बैंक या किसी पाकिस्तान के फहरिस्ती शेड्यूल बैंक से, on the base of sharing of rent, कि हम किराए को शेयर करेंगे बाद में, share in rent and share toward appreciation in the value of property paid or payable by company to the said corporation or bank is in the year, ये लेस हो जाएगा, ये भी डिडक्शन आपकी लेस हो जाएगी। नंबर नेक्स्ट, मॉर्टगेज और capital charge. Where the property is subject to mortgage or other capital charge, amount of profit or interest paid to such, आपने अपनी ज़मीन को रहन रखा हुआ है कहीं पे, उसके ऊपर कर्जा लिया है, कर्जा लेके उसके ऊपर काम करवाया हुआ है, तो उसके ऊपर आप इंटरेस्ट दे रहे हैं, वो भी लेस हो जाएगा। Next, Administration and collection charges, बड़ा अहम पॉइंट है, गौर कीजिएगा। Any expenditure not exceeding six percent of rent chargeable to tax. इसका मतलब यह है, आपने प्लाजा बनाया हुआ है, प्लाजे के अंदर चार सौ दुकान है, आपने एक छोटा सा ऑफिस उसके अंदर रखा हुआ है अपने पास, उसका किराया भी शामिल करना है, एक बंदा रखा हुआ है रेंट इकट्ठा करने के लिए, ऑफिस की सफाई के लिए और बाकी मेंटेनेंस के लिए। आपने एक ऑफिस बनाया जिसमें आप किराया इकट्ठा करते हैं, कलेक्शन चार्जेस कहते हैं इसको। आप पूरे प्लाजे का किराया इकट्ठा करने के लिए ऊपर भी खर्चा करते हैं, वो खर्चा भी आपका लेस हो जाएगा, लेकिन वो आपके टोटल रेंट का रेंट का छः परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। मिसाल के तौर पे आप एक लाख रुपया रेंट इकट्ठा करते हैं प्लाजे का, तो छः उसके ऊपर खर्चा छः हज़ार से ज़्यादा ना हो, six percent. Any expenditure not exceeding six percent of rent chargeable to tax in respect of property for the year computed before any deduction allowed under this section paid or payable by the company in the year wholly or exclusively for the purpose of deriving rent chargeable to tax under the head income of property including administration, इसे कहते हैं एडमिनिस्ट्रेशन एंड कलेक्शन चार्जेस। ये भी आपकी डिडक्शन है, ये भी लेस होगी। इसके बाद है legal charges on suit. Suit मतलब आपके खिलाफ किसी ने केस कर दिया, आपकी बिल्डिंग के खिलाफ, ये बिल्डिंग हमारी है या बिल्डिंग अभी गलत यूज़ कर रहे हैं, या बिल्डिंग के खिलाफ कोई भी केस कर दिया, तो उस बिल्डिंग के केस के दफा में आप जितना खर्चा करेंगे वो भी आपका लेस हो जाए। Any expenditure paid or payable by company in the tax year for legal services required to defend the company's title. Company का टाइटल, कंपनी का नाम है ना, कंपनी का नाम है बिल्डिंग, कोई कहता है मेरी है, आपके खिलाफ केस कर देता है, या कहता है मुझे हिस्सा दो इसमें से, तो आपने उसका दफा किया और वकील को पैसे दिए, तो ये भी आपका डिडक्शन लेस हो जाएगी। Unpaid rent, when there are a reasonable ground for believing that any unpaid rent in respect of property is irrecoverable, मतलब आपने पूरे दलील दे दी, सबूत दे दिया कि ये किराया अब हमें नहीं मिल रहा या नहीं मिलेगा। एक बंदा आपके पास था, छः माह ओवर रहा, बाद में छोड़ गया, अब आप गवर्नमेंट कहती है आपका पहले किराया ज़्यादा आ रहा था, अब कम है, तो आप बताएंगे, सॉलिड रीजन देंगे क्यों नहीं आ रहा। An amount equal to the unpaid rent shall be allowed allowed provided that, अगर आप ये प्रोवाइड करेंगे, defaulting tenant has vacant the property or step have been taken in the compel, आप आपके टेनेंट ने वो जगह खाली कर दी है, आप दिखा रहे हैं कि देखें ये खाली है, या आपने उसे कंपेल मजबूर कर दिया, निकाल दिया, धक्के दे दिए to vacate the vacate the property and the defaulting tenant is not in occupation of any other property, आपकी कंपनी के पास उस टेनेंट की कोई प्रॉपर्टी ना हो। नंबर दो, company has taken all reasonable step to institute legal proceeding for recovery, आपने वो किराया रिकवर करने के लिए तमाम लीगल प्रोसीजर अपनाया है। नंबर तीन, unpaid rent has been including in the income of company, ऊपर वो इनकम में शामिल है, रिसीवेबल लिखा है आपने के ऊपर इतना है, बाद में उसको फिर लेस करेंगे, अगर ऊपर नहीं लिखा तो फिर नीचे डिडक्ट नहीं होगा।
ये था हमारा सेकंड थ्योरेटिकल क्वेश्चन डिडक्शंस के ऊपर। इसके बाद अब हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे कि इनकम और प्रॉपर्टी के जो पॉइंट्स हैं उसको प्रैक्टिकली कैसे आपने Numerical के अंदर सॉल्व करना है। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर इंशाअल्लाह हम डिस्कस करेंगे। अल्लाह आपका हामी नासिर हो। आ, मेरी रिक्वेस्ट है कि इस चैनल के हवाले से अपने दोस्तों, रिश्तेदारों और क्लास फेलोज़ को लाजमी बताएं। वीडियो पसंद आए तो नीचे लाइक पे क्लिक कर दें। कोई प्रॉब्लम समझ ना आए तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं ज़रूर गाइड करूँगा इंशाअल्लाह आपको। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।